इस सीन में स्निहा के बाल उसके लेप्ट वाले कंदे पर हमें दिखाई देते हैं पर जैसी कैमेरा दूर से दिखाया जाता है तो वे स्निहा के कंदे पर हमें कोई भी बाल नहीं दिखाई देते इस सीन में भी स्निहा के लेपट वाले कंदे पर हमें उसके बाल दिखाई देते हैं पर दुसरे ही सीन में कैमेरा का एंगल चेंज होता है तो हमें स्निहा के कंदों पर कोई बाल नहीं दिखाई देते ये काफी का ग्लास यहां हमें दिखाई देता है इन कितामों के पास पर जब सीन चेंज होता है तो वही ग्लास हमें उन कितामों से बहुत दूर रखा हुआ दिखाई देता है जब स्निहा और एजन्ट साई कार में से जा रहे होते हैं तब उस scene में kya के हाथो में cigarette और lighter होती है और दुसरे scene में अचनक से coffee का डिबबा भी आ जाता है और उसके बाद वाले scene में एक diary और एक pen साई के हाथो में हमें दिखाय देता है जो कि पहले left और right वाले कंदों पर थे पर जब सब लोग वहां से चले हुए जा रहे होते हैं तब उस वक्त हमें उस आदमे के गले में कोई भी एयरफोन नहीं दिखता पर जैसी camera का एंगल चेंज होता है तो उसी के गले में फिर एक बार हमें वह एयरफोन दिखाई देते ह है या इस सीन में साई ने कोट और गौगल्स नहीं पहने होते है पर जेसे सीन बदलता है तो साई ने कोट पहना हुआ होता है लेफ थे पिर पीछे यह सरह लाल ओ कार गार पर उससी सीन में हमें saai के पीछे भी एक बश है डिखाई duy और अगले सीनमें वह बस भी वहां इस सीन में हमें दो नारेयल गिरे होई दिखाय देते हैं पर जब साई नारेयल उठाता है तब साई के हाथ में हमें सिर्फ एक ही नारेयल दिखाय देता है इस सीन में अजे के हाथों में एक प्लैस्टिक की बैग होती है पर जब अजे गाड़ी पर बेट कर जा रहा होता है तो उस वक्त उसके हाथ में कहीं भी प्लैस्टिकी बैग हमें नहीं दिखाई देती इस सीन में साई इस खुर्ची पर हाथ रखके खड़ा हुआ होता है और दूसरे सीन में हमें वह खुर्ची नहीं दिखाई देती बलकि वह खुर्ची उस सीन में कहीं भी नहीं दिखाई द अगली सीन में वही चीज उस क्यूभिक पीच्छे रखे हुई हमें दिखाये दीते हैं उसी सीन में हमें ये कॉफी का डिबा डिखाई देता हैं जोकी पेपर से बहुत दूर रंखा हुआ होता है अगली और सीन के वोझी का डिबा हमें निख möता है वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजे अगर यह वीडियो आप YouTube पर देख रहे हो तो हमारी चानल को सब्सक्राइब कीजे और अगर Facebook पर देख रहे हो तो हमारे बेज को लाइक कीजे और अपने दोस्तों के साथ शेर करना ना बूले धन्येवाद